Hello friends and welcome back to your channel. So friends, आज सुबह सुबह मैं उठा और सबसे पहले मैंने जाके देखी shamshera, क्योंकि मैंने टिकट्स पहले बुक कर ली थी और मैंने सोचा था कि सुबह सुबह जाके फर्स्ट शो देख लूंगा, मतलब मेरा ऑफिस का भी काम हो जाएगा और review देना भी हो जाएगा, क्योंकि लेट review देने से ज़्यादा व्यूज़ वगैरह नहीं आते, तो इसलिए मैंने पहले डिसाइड कर लिया। सुबह सुबह उठ के मैं चला गया, मूवीज देख ली। तो आप लोगों को सबसे पहले बता दूं कि ये वीडियो में स्पॉइलर फ्री रहेगा और आपको ये वीडियो देखने के बाद किसी और की वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है। मैं इसमें आपको डिटेल review दूंगा लेकिन आपको स्पॉइलर बिल्कुल नहीं दूंगा। और हाँ, आप लोग देख रहे हो कि आज मैंने फ्लैश की टी शर्ट पहनी है, मतलब रेड कलर की टी शर्ट, और रेड कलर से मुझे अभी अभी याद है जब मैंने पहनी कि कुछ लोग इसी तरह से लाल हो गए होंगे shamshera रिलीज होने के बाद में, क्योंकि अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो जो लोग इसको बॉयकॉट बॉलीवुड बोल रहे थे उन लोगों का आज ऐसे ही हाल होगा, थोड़ा लाल कलर वाला। सो मतलब ऐसी ही जल रही होगी उन लोगों की आज। पता नहीं यार, मैं मतलब ट्राई करता हूँ कि मैं ना वीडियोस में review तो रोस्ट ना करूँ, लेकिन वो ना थोड़ा थोड़ा रोस्ट मेरा निकल ही जाता है कभी कभी। सो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं shamshera के बारे में। सो अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरह के अच्छे रिव्यूज मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो अब बात करते हैं shamshera के बारे में। shamshera के बारे में बात करूँ तो ये बोल सकूंगा कि मूवी वो नहीं है जो आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो। मतलब बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये बॉलीवुड को बचा लेगी, बॉलीवुड की जो मतलब जो भी अभी ड्राई डे चल रहे थे, मतलब सारे बॉलीवुड के कोई अच्छा सुपरहिट मूवी नहीं जा रही थी, तो shamshera ये कवर करेगी, तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, shamshera इस चीज को बोलते हैं थोड़ा सा पानी देगी, थोड़ा सा जिंदा रखेगी कि हाँ होप्स अभी भी है कि मूवी और अच्छा करे। सैटरडे संडे है तो देखते हैं क्या होता है सैटरडे संडे में। आज तो वैसे भी रिलीज हुई है, आज फर्स्ट डे है, तो काफी अच्छा, सुबह भी काफी अच्छा रिस्पॉन्स था, काफी अच्छे लोग आए थे, ऐसा नहीं कि कोई नहीं आया था, देखने बहुत लोग आए थे। इसमें तीन कैरेक्टर मेन है मूवी में, एक बल्ली जो ranbir kapoor है, ranbir kapoor के फादर जो है वो है shamshera, और तीसरा जो है वो sanjay dutt का कैरेक्टर है शुद्ध सिंह है वो है, ठीक है। तो सबसे पहले बता दूं कि कैरेक्टर वाइज बता दूं तो सबसे अच्छी एक्टिंग है इसमें shamshera की। shamshera काफी एक राउडी लुक में दिखता है, फेस अच्छा दिखता है उसका, बाल वगैरह जो है वो काफी अच्छे से मेकअप किया है, मतलब एक जो अग्रेशन वाला है ना वो लुक है उसमें, मतलब जो कबीले वाले लोग होते हैं, रॉबिन हुड जो आपने देख लिया होगा ना, रॉबिन हुड कैसे अपने सारे लोगों को साथ में लेके चलता है, तो उस टाइप का कैरेक्टर है थोड़ा सा। और sanjay dutt जो है वो सेकंड नंबर पे आता है एक्टिंग के मामले में बोलूंगा तो, क्योंकि sanjay dutt के कैरेक्टर को उतना ज्यादा जो बोल सकते हैं कि उतना ज्यादा फोकस नहीं मिला। मैं चाहता था कि उनको और ज्यादा एक्शन मिले, बट because of बोल सकते हैं कि एज के वजह से या फिर कोई और प्रॉब्लम की वजह से उनको एक्शन सीन में ज्यादा इन्वॉल्व नहीं किया गया। और थर्ड जो है वो जो ranbir kapoor का कैरेक्टर है यानी कि बल्ली, उसको ज्यादा प्रेफरेंस मिला है मूवी में, मोस्टली वही ज्यादा दिखाया गया। मूवी का फर्स्ट हाफ आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि फर्स्ट हाफ में मूवी काफी स्लो तरीके से चालू होती है, मतलब जो ओरिजिन बोल सकते हैं, ठीक है, <clears throat> sorry, origin जो है वो है। और ओरिजिन में आपको देखने को मिलेगा कि काफी मैच्योर तरीके से ओरिजिन दिखाई गई है, ऐसा नहीं है कि ऊपर ऊपर से दिखाया गया और छोड़ दिया है, आपको डिटेल स्टोरी दिखाई गई है कि, और कैरेक्टर पे काफी फोकस किया गया है कि कैरेक्टर कैसा है, कैरेक्टर डेवलपमेंट पे भी काफी टाइम दिया गया है। <clears throat> असली मूवी जो है वो मैं सोचता हूँ कि सेकंड हाफ में चालू होती है, क्योंकि सेकंड हाफ में आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से जो फाइट सीन्स है और जो मेन कैरेक्टर्स का बिल्डअप है, वो जो सीक्वेंस है, कुछ कुछ सॉरी सस्पेंस है, वो किस तरह से ओपन होते हैं, वो सेकंड हाफ में होते हैं। मतलब मैं सोच रहा था कि मूवी को अगर बीच में थोड़ा बहुत कट कर लेते तो भी चल जाता था थोड़ा सा, क्योंकि बीच में कहीं तो भी मूवी ना थोड़ी खींची हुई लगती है, बट ठीक है वो प्लॉट की रिक्वायरमेंट थी इसीलिए उसको थोड़ा सा खींचा गया है, अदरवाइज कोई नई डाउट नहीं है उसमें कि एडिटर ने उसको ज्यादा खींचा है। सो ये तो एक प्रॉपर टाइमलाइन का review था। इसके ऊपर बैकग्राउंड म्यूजिक, मिथुन का म्यूजिक काफी अच्छा है, म्यूजिक इसमें बीजीएम मिथुन ने दिया है तो काफी अच्छा है। आप लोग देखोगे तो आपको कैची लगेगा, मतलब वो जो <coughs> shamshera वाला जो डांस है, मेन डांस सॉन्ग जो है, उसमें भी काफी दिना का दिन दा वाला थिएटर्स में काफी अच्छा लगता है वो सॉन्ग सुनने में। आप लोग अगर देखोगे तो मतलब थोड़ा सा अपने को भी लगता है कि हाँ यार, मतलब हम भी थोड़ा सा डांस कर सकते हैं, इस टाइप वाला सॉन्ग है। बाकी देखा जाए तो बैकग्राउंड म्यूजिक में और सॉन्ग्स में बहुत सारे सॉन्ग्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे जो आपको पसंद आएंगे। अंडर वाटर सीन्स काफी अच्छी तरीके से वेल कोरियोग्राफ है under water scenes. So third point है वीएफएक्स। वीएफएक्स की बात करें तो वीएफएक्स में काफी अच्छी तरीके से इन्होंने चीजों को मैनिपुलेट किया है, मतलब प्रॉपर लाइव और सीजी इसका इंटीग्रेशन काफी अच्छे से किया है। तो आप लोगों को बहुत कम टाइम में पता चलेगा कि सीजी यहाँ पे यूज हुआ है या नहीं हुआ है, लेकिन हाँ बहुत सारी जगह इन्होंने छोटी छोटी जगह पे सीजी यूज किया है। अच्छा लगा मुझे वो देख के कि इस तरह की चीजें आज बॉलीवुड में हो रही है और वो लोग ट्राई कर रहे हैं कुछ कुछ नया चीजें करने का। और बाकी वीएफएक्स के बारे में बोला जाए तो ट्रेन सीक्वेंस काफी अच्छा है जो आपको देखने को मिलेगा, आप लोगों को भी वो सीक्वेंस पसंद आएगा होप सो, क्योंकि मुझे भी काफी अच्छा लगा था। उसके बाद हम बात करते हैं public review के बारे में। मैं थिएटर के बाहर जब आया तो मुझे पब्लिक ना सेटिस्फाइड लग रही थी मूवी देख के। मेरा भी ओपिनियन यही है कि मूवी आप वन टाइम वॉच कर सकते हो। मैं ये नहीं बोलूंगा कि आप दो बार जाके देखो, तीन बार देखने वाली मूवी नहीं है, ठीक है। आप एक बार मूवी को देख सकते हो, अच्छे से देख सकते हो, आप एंजॉय कर सकते हो मूवी को। और मैं बोलूंगा कि वीकेंड में जरूर आप उस मूवी को देखने के लिए चले जाइए, क्योंकि मूवी काफी अच्छी है। मूवी आपको कहीं भी डिसअपॉइंट नहीं करती। और देखा जाए तो जो आपको वीकेंड के लिए मूवी चाहिए उस टाइप की मूवी है, एकदम पॉपकॉर्न मूवी है, आप देखो आपको तब पता चलेगा। सो मेरे ओपिनियन से इस मूवी को मैं रेटिंग दूंगा 5 आउट ऑफ 4। एक अगर मैं काटूंगा तो मैं बोलूंगा स्लो पेस के लिए, बस वही एक है। बाकी ranbir kapoor की एक्टिंग अच्छी है, आप लोग जरूर इस मूवी को जाइए, मैं बोलूंगा डेफिनेटली जाइए, अच्छी मूवी है। सो गाइस, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। और हाँ, अगर इसी तरह के अच्छे रिव्यूज आपको चाहिए तो प्लीज नीचे कमेंट करो आप क्या सोचते हो shamshera के बारे में। आपने अगर मूवी देखी है और देखने जाने वाले हो तो कमेंट जरूर कीजिए नीचे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए take care, bye bye and love you.